हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये जो वीडियो मैंने बनाई है वो Question_of_the_day का ये वीडियो है और जो मैंने टॉपिक लिया वो टॉपिक है आपका मंकी क्लाइंबिंग। ठीक है, बंदर का चढ़ने का। ये क्या सवाल जो आपका होता है वो एक बंदर का होता है जिसको एक पोल पे बोला जाता है चढ़ने के लिए, उस पर ये सवाल है। ठीक है, उससे रिलेटेड रहता है ये सवाल। तो कई बुक में आपको ये सवाल देखोगे तो रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाले लेसन में मिल जाता है, या फिर अगर आप देख पाओगे तो इसको टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस वाले भी लेसन में मिलता है। तो ये सब किसी, हर बुक में हर तरह के जैसा रहता है उस तरह का आपको बुक में आपको उस लेसन में ये वाला टॉपिक मिलता है। तो इससे घबराना नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको लिख दिया है कि टॉपिक हमारा क्या रहेगा, मंकी क्लाइंबिंग का रहेगा। ठीक है, और ये जो सवाल है ना, ये एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा है मेरे व्हाट्सएप वाले ग्रुप पे है। वैसे ये सिंपल सवाल, लेकिन अक्सर लोगों को दिक्कत आती है, तो इसलिए उसने पूछा है कि इसका एक वीडियो बना देने के लिए इस सवाल का, जिससे उसके भी दिक्कत ना हो, या अगर आप में से किसी को भी दिक्कत हो इस तरह के सवाल में तो आपको भी इन सवालों में ये वीडियो देखने के बाद दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं आपको चलिए यहाँ पे बताता हूँ कहाँ पे आप लोगों को खासा करके दिक्कत आती है, वहाँ पे आपका कन्फ्यूज़न आज मैं दूर कर देता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों आ, आ, मेरे टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, यही वाला लिंक है, आप इससे क्लिक करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। और ये मेरा व्हाट्सएप का जो ग्रुप है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहीं पर उस बच्चे ने सवाल पूछा है मुझसे, जिसका मैं अभी आपको उत्तर यहाँ देने वाला हूँ। ठीक है, और ये मेरा फेसबुक का भी लिंक है, वो वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी आपको सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, अदरवाइज आप सब्सक्राइब बटन पे भी सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे इस चैनल को, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, सवाल देखते हैं। हाँ, तो यही सवाल है दोस्तों आपके जो स्क्रीन पर है। ठीक है, तो चलिए इस सवाल को करते हैं। और जिन लोगों को ये सवाल आता हो तो वो कोशिश करेंगे इस वीडियो को पॉज करके पहले इस सवाल को खुद ही ट्राई कीजिएगा और इस सवाल का सही उत्तर निकालिए। यहाँ पे आपके पास पांच ऑप्शंस हैं, तो इन पांचों ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। ठीक है, तो पहले आप कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को पॉज करें और पहले एक बार खुद से इस क्वेश्चन को बनाने का कोशिश कीजिए। ठीक है ना, चलिए आइए देख लेते हैं सवाल को, पहले सवाल को समझ लेते हैं फिर उनका उसका सॉल्यूशन देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सवाल में क्या बोला जा रहा है, a monkey climbs thirty feet at the beginning of each hour, it rest for a while and slips twenty feet before it again starts climbing in the beginning of the next hour.
If it starts climbing at 8 AM, at what time will it first touch a flag at a height of 120 feet from the ground? ठीक है, देखिए सवाल को समझ लीजिए तो फिर मैं आपको बताऊँ कहाँ पे दिक्कत भी आती है लोगों को। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि मंकी जो है ना वो तीस मिनट वो स्टार्टिंग में, मतलब जब पहला घंटा जो होता है, जब उसका शुरुआत होता है ना, थर्टी फीट क्या करता है वो चढ़ता है, थर्टी फीट क्या करता है वो चढ़ता है, तीस फीट जो ही वो चढ़ता है तो it rest for a while, वहाँ पे वो थोड़ी देर रेस्ट करता है और अगली बार जो अगला घंटा वो चढ़ने के लिए कोशिश करता है ना, तो उससे पहले ही वो 20 फीट नीचे क्या होता है वो फिर से सरक जाता है। जब वो रेस्ट करता होता है उसी दौरान वो क्या होता है 20 फीट वो नीचे फिर से सरक जाता है। फिर वो अगले अगले घंटे फिर से 30 फीट चढ़ता है, फिर 20 फीट क्या होता है वो नीचे आ जाता है, फिर उसके अगले घंटे फिर से 30 फीट चढ़ता है, फिर वो 20 फीट वो क्या करता है सरक के वो स्लिप करके वो नीचे आ जाता है। ठीक है, उसने चढ़ना आठ बजे सवेरे शुरू किया, उसने चढ़ना आठ बजे सवेरे शुरू किया और उसको एक फ्लैग है उसको क्या करना है टच करना है, एक फ्लैग है एक झंडा है उसको टच करना है और वो जो है वो कितने हाइट पर है आपको 120 हाइट पे है, जो कि ग्राउंड से धरती से 120 हाइट पर है, 120 फीट के हाइट पर है वो फ्लैग। ठीक है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे पिक्चर बना रखा है, ये जो फ्लैग है इस बंदर को ये वाला फ्लैग क्या करना है टच करना है, जो कि 120 फीट पर है नीचे से। ठीक है, क्लियर है ये बात आपको? ठीक है, मतलब क्या कहा जा रहा है कि अगर बंदर ने यहाँ से चढ़ना शुरू किया, सपोज कीजिए यहाँ से क्या किया इसने चढ़ना शुरू किया, ठीक है, ये चढ़ता चढ़ता आ गया आपको यहाँ पर आ गया, समहाउ बोल सकते हैं ये थर्टी फीट, ये समहाउ मैंने क्या बोला यहाँ पे थर्टी फीट आ गया। ठीक है, थर्टी फीट चढ़ के आ गया, समझ लीजिएगा पिक्चर से इस चीज़ को समझिएगा। तो थर्टी फीट ये चढ़ के ऊपर आ गया और उसके बाद यहाँ पर ये क्या करता है ये रेस्ट करना शुरू करता है। जो ही रेस्ट करना शुरू करता है उसी एक घंटे की कहानी है, ये पूरे एक घंटे की कहानी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे पूरे एक घंटे की कहानी है। तीस फीट चढ़ा, फिर जब ये रेस्ट करना शुरू किया तो ये सड़क के फिर से वो बीस फीट नीचे आ जाता है। कितने फीट नीचे आ जाता है वो बीस फीट, वो क्या करता है वो नीचे सरक के आ जाता है। ठीक है, बीस फीट वो नीचे फिर से इस पॉइंट पे सरक के फिर से वो आ जाता है और उसको छूना इस फ्लैग को है जो कि 120 फीट है, जिसकी हाइट कितनी है, ऊंचाई कितनी है, 120 फीट है। तो एक चीज आप बताओ ना मुझे, ये इसने एक घंटे में ये पूरी कहानी इसकी कितने देर में हुई है, ये पूरी कहानी ये भैया इसने एक घंटे में किया है, ये पूरी कहानी इसने कितने देर में की है, एक घंटे में की है। ठीक है, तो आप ही देखो ना यहाँ पे ध्यान समझना इस चीज को, तीस फीट ये चढ़ा और बीस फीट वो सड़क के नीचे आ गया, तो उसने टोटल कितना चढ़ा होगा? अगर मैं आपसे पूछूं कि उसने कितना चढ़ा है तो आप यहाँ से बोल सकते हो कि उसने टोटल जो है टोटल क्लाइंब कितना किया एक घंटे में, टोटल क्लाइंबिंग in one hour, ठीक है, एक घंटे में उसने कितना चढ़ा, तो भैया वो चढ़ा तो था तीस फीट, लेकिन वो बीस फीट क्या हो गया, वो सरक गया। बीस फीट क्या हो गया, वो सरक गया। तो बीस फीट जब वो सरक जाता है तो टोटल उसने कितना चढ़ा होगा, दस फीट चढ़ा। टोटल एक घंटे में उसने कितना चढ़ा, एक घंटे में उसने कितना चढ़ा है, वो सिर्फ दस फीट चढ़ा है। तो एक घंटे में उसने सिर्फ दस फीट चढ़ा है, ठीक है। तो जब हम एक चीज़ यहाँ पे जानते हैं कि एक घंटे में उसने सिर्फ दस फीट चढ़ा है, हमें कितना फीट चढ़ना है, एक सौ बीस फीट चढ़ना है। तो मैं एक काम करता हूँ, एक सौ बीस से इधर गुना कर दे, बारह से इधर गुना कर देता हूँ, बारह से इधर गुना कर देता हूँ, तो मुझे क्या आ जाएगा, एक सौ बीस फीट आ जाएगा। मतलब हम ये चीज़ बोल सकते हैं एक घंटे में जब उसने दस फीट चढ़ा है तो हम बोल सकते हैं कि बारह घंटे में वो एक सौ बीस फीट चढ़ेगा, ठीक है। ये बोला जा सकता है ना, एक घंटे में जब उसने दस फीट चढ़ा तो बारह घंटे में वो कितना चढ़ जाएगा, यहाँ से एक सौ बीस फीट चढ़ जाएगा। यही होना चाहिए ना। लेकिन ये आपका सोचना गलत है, ये आपका सोचना गलत है। अगर आप ये काम कर रहे हो तो ये आप बहुत गलत काम कर रहे हो, ठीक है। ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? जैसे कि अगर सपोज करो, क्यों पहला ये क्या कर रहा है, ये तीस फीट चढ़ता है भाई साहब, ये तीस फीट चढ़ता है लेकिन वो बीस फीट सड़क सरक जाता है। टोटल उसका एक घंटे में दस फीट होता है। यहाँ बात को समझिएगा, डिफरेंस को समझिएगा। तीस फीट में वो तीस फीट में नहीं टिका रह जाता हो कि उसके बाद भी वो तीस ही फीट चढ़ेगा, नहीं, वो तीस फीट से फिर बीस फीट सरक के आ जाता है, टोटल वो दस ही फीट चढ़ पाता है। तो हम एक काम करेंगे, हम एक सौ बीस के नज़दीक जाएंगे, एक सौ बीस के नज़दीक जाएंगे। हम एक काम करेंगे, तीस उसमें से माइनस कर देंगे, एक सौ बीस में से कितना माइनस कर देंगे, तीस कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, नब्बे फीट हो जाएगा ना। तो हम एक काम करेंगे, इसको जब एक घंटे में, एक घंटे में जब दस, दस फीट चढ़ता है तो नौ घंटे में कितना हो जाएगा, ये nine into one hour, nine into कितना हो जाएगा, टेन, मतलब नाइन आवर में उसने कितना चढ़ लिया होगा, नाइन आवर में उसने चढ़ लिया होगा नब्बे फीट, नब्बे फीट उसने चढ़ लिया। अब उसके बाद नाइन घंटे में उसने कितना चढ़ लिया, नब्बे फीट चढ़ लिया, उसमें वो सरक भी गया, उसमें वो बीस फीट सरक भी गया। अब फिर से वो चढ़ना शुरू करेगा। अब वो एक घंटे में कितना चढ़ता है, वो तीस फीट चढ़ता है, तो प्लस वन यहाँ पर कर देंगे और प्लस यहाँ पर कर देंगे थर्टी, तो ये कितना हो जाएगा आपको दस घंटे, और ये कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस फीट। तो उसको एक सौ बीस ही फीट तो चढ़ना था, ठीक है ना, उसको कितना चढ़ना था, एक सौ बीस ही फीट चढ़ना था ना, मतलब दस घंटे में वो कितना चढ़ लेगा, एक सौ बीस फीट चढ़ लेगा। और उसने चढ़ना कितने बजे शुरू किया था, एट ए एम में शुरू किया था। कितने बजे शुरू किया था, एट ए एम में शुरू किया था, ठीक है। अब उसमें दस घंटा हम जोड़ देते हैं, टेन आवर्स जब उसमें जोड़ दिया तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे अठारह पी एम आ जाएगा ना। ए एम था तो अब कितना हो जाएगा, अठारह पी एम हो जाएगा। अठारह पी एम को हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, ये आपका इंडियन रेल वाला है तो ट्वेंटी फोर आवर वाला ये घड़ी है, तो इसको कितना बोल सकते हैं हम लोग, सिक्स पी एम। तो ये भाई साहब आठ बजे चढ़ना इस बंदे ने शुरू किया और ये छः बजे तक उस फ्लैग तक, उस फ्लैग तक ये टच कर पाएंगे कितने बजे, छः बजे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो ये वाली गलती आपको नहीं करना, अक्सर यही वाली गलती लोगों के दिमाग में चलती रहती है, तो आपको ये वाला गलती नहीं करना है। आपने एक काम करना है, इस गलती को अगर सुधारना है तो जितना वो चढ़ रहा उतना माइनस करके आप उतना से गुना करके देख ले, फिर उसके बाद उसको करें जितना उसको चढ़ना है तो आपका सही उत्तर आएगा। ठीक है, जैसा मैंने यहाँ पे आपको किया है। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये सवाल कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, वैसे था ये सिंपल सवाल, लेकिन जहाँ पे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है वहाँ पे मैंने यहाँ पे कन्फ्यूज़न दूर करने की पूरी कोशिश की। अगर फिर भी आपको कहीं पे कन्फ्यूज़न होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, मैं वहाँ पे आपको बताऊँगा, आपकी डाउट को क्लियर करूँगा। बाकी आपको जैसा वीडियो लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपको पसंद आया तो यार लाइक ज़रूर कर देना। ठीक है, तो एट लास्ट दोस्तों thank you so much for watching my video and best of luck for your future.